तो लास्ट लेक्चर में अपन देख रहे थे Gymnosperm, है ना?
हम्म।
चलो ठीक है। तो जिम्नो में हमने बहुत सारी बातें देख ली थी, आपको कल बताया था मैंने, है ना, कि कैसे आपके एम्ब्रियोसा का फॉर्मेशन होता है, ये सब देखा था ना कल हमने।
Yes sir.
अब देखो एक दो बातें जो इंपॉर्टेंट है जो पहले भी आपको बताया था मैंने, फिर से आज अपन रिपीट करते हैं, ठीक है। तो पहले थोड़ा रिकैप कर लेते हैं कि क्या हमने देखा था लास्ट लेक्चर में। सारी बातें मैंने बता दी थी आपको, ठीक है। यहाँ पे देखो ये स्पोरोफिल होगा। स्पोरोफिल क्या होता है आपका? स्पाइरली अरेंज होता है, ठीक है। जो स्पोरोफिल आपका क्या होता है? स्पाइरली अरेंज होता है along an axis to form क्या बोलते हैं? लैक्स या कॉम्पैक्ट स्ट्रोबिलाई या क्या बोलते हैं इसको? कोन। ये दो टाइप के होंगे, एक को बोलेंगे मेल स्ट्रोबिलाई, एक को क्या बोलेंगे अपन? फीमेल स्ट्रोबिलाई। याद है ना सब?
Yes sir.
अब देखो मेल स्ट्रोबिलाई मतलब माइक्रोस्पोरोफिल होगा, उसमें क्या कंटेन होगा आपका, क्या करेगा कंटेन हो? माइक्रो स्पोरेंजिया। माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर क्या होगा? माइक्रोस्पोर मदर सेल्स, उसमें मियोसिस होगा और बन जाएगा माइक्रोस्पोर टेट्राड। और जो माइक्रोस्पोर टेट्राड है सबके सब क्या होंगे, जल्दी बताओ? फंक्शनल, है ना।
फंक्शनल।
और वही माइक्रोस्पोर टेट्राड या इसको माइक्रोस्पोर बोलते हैं, जब उसमें आपका माइटोसिस होगा तो बना देगा पॉलन ग्रेन, याद है?
Pollen grain, yes sir.
और उस पॉलन ग्रेन में, एक पॉलन ग्रेन में कितने सेल्स होंगे, जल्दी बताओ?
Three cells.
तीन। दो मेल गैमेट होगा, दो मेल गैमेट और एक क्या होगा आपका? ट्यूब सेल, ठीक है।
Tube cell.
अब आते हैं इसमें फीमेल वाले में देखा था हमने, फीमेल वाले में क्या देखो आपका, फीमेल में भी सेम एग्जैक्टली फीमेल स्ट्रोबिलाई। फीमेल स्ट्रोबिलाई में क्या होगा भाई? मेगास्पोरोफिल। इसमें क्या कंटेन करेगा? मेगा स्पोरेंजिया। मेगा स्पोरेंजिया के अंदर क्या होगा?
मेगास्पोरेंजिया।
मेगास्पोरेंजिया किसको बोलते हैं अपन? ओव्यूल को, याद है ना?
ओव्यूल।
ओव्यूल के सेल्स को अपन क्या बोलते हैं? न्यूसेलस। वही न्यूसेलस का एक सेल डिफरेंशिएट होकर क्या बना देगा?
Nucellus.
मेगास्पोर मदर सेल, है ना।
cell.
और मेगास्पोर मदर सेल जब आपका माइटोसिस करेगा, है ना, मियोसिस करेगा, तो इससे बन जाएगा चार आपका क्या? मेगास्पोर टेट्राड।
टेट्राड।
अब ये मेगास्पोर टेट्राड में तीन जो होगा माइक्रोपाइलर एंड का, वो क्या हो जाएगा? डीजनरेट।
Non-functional.
और एक जो होगा चैलेजल एंड का, वो कैसा होगा? फंक्शनल। यही जो एक फंक्शनल मेगास्पोर बचा उसमें तीन माइटोटिक डिवीजन होगा और यह बना देगा एम्ब्रियो।
Functional.
Embryo sac.
Embryo sac.
Clear है? याद है सबको?
Yes, sir.
Yes
Yes sir.
चलो ठीक है। अब देखो मल्टी सेलुलर फीमेल गैमेटोफाइट बन जाएगा आपका एम्ब्रियो सैक। अब एम्ब्रियो सैक में दो या उससे ज्यादा क्या होगा? फीमेल सेक्स ऑर्गन होगा, और उसी फीमेल सेक्स ऑर्गन में किसका फॉर्मेशन होगा? फीमेल
Gamete.
Egg.
ठीक है, ये सारी बातें आपने देख ली थी, ठीक है। इसको आज फिर से बताऊंगा मैं एक बार पूरा डिटेल में, जब आप Angiosperm देखोगे ना पूरे डिटेल में बताऊंगा मैं। चलो देखो आगे।
यह बात मैंने पहले बता रखा है, पहले याद रखना कि एंडोस्पर्म जो आपका Angiosperm में होता है वह थ्री एन होता है, याद है बताया था।
Yes sir.
और Gymnosperm में कैसा होता है भाई? एन, है ना, याद
Haploid.
Haploid.
रखना। जो एंडोस्पर्म है आपका Gymnosperm में होता है क्या? ऑलवेज हैप्लॉइड, एन कंडीशन होता है, क्योंकि जो Gymnosperm का एंडोस्पर्म है वो कब बनता है? बिफोर फर्टिलाइजेशन।
Fertilization.
याद रखने का इस बात को। जो एंडोस्पर्म Gymnosperm का हमेशा कैसा होगा? हैप्लॉइड। इस बात को सब लोग याद रखोगे, ठीक है। पहले ही बताया था मैंने, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जो एंडोस्पर्म कैसे बनता है सब देखेंगे अपन एक बार फिर से डिटेल में। देखो तो एंडोस्पर्म होता है किसका? जिम्नो का। एंडोस्पर्म ऑफ Gymnosperm हमेशा कैसा होगा भाई? हैप्लॉइड।
Haploid.
क्यों? क्यों? क्योंकि it is formed before fertilization, it is formed before fertilization, है फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, ठीक है।
Fertilization.
और देखो एंडोस्पर्म ऑफ Angiosperm जो अगला हम पढ़ने वाले हैं, Angiosperm का जो आपका एंडोस्पर्म होता है हमेशा कैसा होता है आपका?
Three N.
T N, क्योंकि ये कब बनता है? Formed after fertilization,
Fertilization.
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 formed after fertilization. याद है कैसे बनता है? बताया था ना, दो मेल गैमीट है, दोनों मेल गैमीट कहाँ पहुंच गया बेटा?
Yes sir.
एम्ब्रियो सैक में। एम्ब्रियो सैक में ये पहला वाला जो मेल गैमीट है किससे फ्यूज करेगा? एग से, और जाइगोट बना देगा।
Egg.
Egg.
और दूसरा वाला जो मेल गैमीट था, यह मान लो मेल गैमीट है, दूसरा वाला मेल गैमीट है, है ना, दूसरा वाला मेल गैमीट, अब गैमीट है तो एन होगा, यह किससे फ्यूज करता है?
Central cell से फ्यूज करेगा।
दोनों पोलर न्यूक्लियाई से।
Polar nuclei.
किससे फ्यूज किया ये दोनों? ये क्या है? पोलर न्यूक्लियाई। पोलर न्यूक्लियाई भी आपका एन एन है, ध्यान रखो, ये भी एन है, एन है, तो देखो तो एन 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 कौन सा स्ट्रक्चर बनेगा? थ्री एन
Three N.
Three N.
बनेगा कि नहीं? यही थ्री एन स्ट्रक्चर क्या है आपका?
Hmm.
एंडोस्पर्म। आई बात समझ, जल्दी बताओ।
Yes sir. Yes sir.
Yes, sir.
तो जो आपका Angiosperm है, Angiosperm का जो आपका एंडोस्पर्म है वह थ्री एन होता है, क्योंकि वो आफ्टर फर्टिलाइजेशन, देखो ना मेल गैमेट से फ्यूज करने के बाद बन रहा है। लेकिन जिम्नो का एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, इसलिए हमेशा कैसा होगा जल्दी बताओ? हैप्लॉइड। क्लियर है? बोलो।
Yes, sir.
Yes.
Yes sir.
Endosperm of gymnosperm is haploid at is formed before fertilization. अब देखो कुछ पॉइंट्स है बस आप याद रखोगे। स्मॉलेस्ट Gymnosperm कौन है भाई आपका? जैमिया, ठीक है। लार्जेस्ट Gymnosperm कौन है आपका? सिक्वा, ठीक है। पढ़ा था ना सिक्वा क्या है आपका?
चलो आगे देखो।
Yes sir.
तो स्मॉलेस्ट Gymnosperm क्या आपका? जैमिया। लार्जेस्ट Gymnosperm क्या आपका? सिक्वा। आगे देखो, Cycas, Ginkgo and Metasequoia are living fossils. इस क्लास में भी कुछ फॉसिल्स होते हैं। कौन कौन फॉसिल की तरह एक्ट करता है भाई? साइकस, जिंको और तीसरा कौन आपका, जल्दी बताओ? Metasequoia. These are living fossils, याद रखना, these are living fossils. ये क्या है? लिविंग फॉसिल्स है। तो कोई पूछे कि name some living fossils in Gymnosperm, तो किसका नाम बताओगे? साइकस, जिंको और तीसरा कौन है, जल्दी बताओ? मेटासिक्वा।
Metasequoia.
Metasequoia.
आगे देखो, जिंको बाइलोबा <clears throat> जिसको अपन पगोडा ट्री बोलते हैं या मैडन हेयर ट्री बोलते हैं, याद रखो। जिंको बाइलोबा को अपन क्या बोलते हैं? पगोडा ट्री, ट्री या maiden hair tree. Is the oldest living fossil and it is connecting link between cycads and conifers, याद रखो। यह क्या है? ओल्डेस्ट लिविंग फॉसिल कोई पूछे तो कौन है? जिंको बाइलोबा। ये सब फैक्ट वाले मतलब आपको याद करना है। जिंको बाइलोबा क्या आपका ओल्डेस्ट लिविंग फॉसिल है और इसका कनेक्टिंग लिंक माना जाता है किसके बीच का? साइकेट्स का बीच का और किसके बीच का? कॉनिफर्स। आई बात समझ, जल्दी बताओ, बोलो।
Conifer. Yes sir.
Yes sir.
आगे देखो, largest ovule found in Cycas revoluta, जो सबसे लार्जेस्ट ओव्यूल होता है कहाँ मिलता है? साइकस रिवोल्यूटा में। लार्जेस्ट मेल कोन, जो सबसे ज़्यादा मेल कोन आपको अभी पढ़ा था ना, मेल स्टोर या मेल कोन, वो कहाँ मिलता है भाई? लार्जेस्ट मेल कोन कहाँ मिलता है? आपको आंसर दिया हुआ है, उसको देखोगे। चलो देखो, तो लार्जेस्ट मेल कोन किसमें मिलेगा? Cycas circinalis. Largest male gamete किसमें मिलता है इस क्लास में? साइकस में। मल्टी सिलिएटेड होता है, बहुत सारा उसमें सीलिया होते हैं। लार्जेस्ट फीमेल गैमीट किसमें मिलता है? साइकस में। ये सब कुछ फैक्ट है तो आपको याद कर लेना, सिंपल सी बात, इसमें कोई कॉन्सेप्ट कोई लॉजिक है नहीं। चलो आगे देखें, independent free living photosynthetic gametophyte is not found in Gymnosperm and Angiosperm. एकदम एकदम इस लाइन को रट्टा मार लो, भूलने का नहीं कभी। आप देख लो क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? इंडिपेंडेंट, एकदम कॉमन बात हो गई। Independent free living photosynthetic gametophyte is not found in gymno और एंजियो में गैमेटोफाइट कभी भी आपका इंडिपेंडेंट फ्री लिविंग फोटोसिंथेटिक नहीं होता है। क्लियर है? जल्दी बताओ।
Yes sir.
हाँ,
Yes sir.
Yes sir.
Gymnosperms are divided into four order, चार ऑर्डर में, क्लास नहीं है ऑर्डर, यही सब छोटी छोटी बात होती है, क्लास लिख देगा गलत हो जाएगा। Gymnosperms are divided into four orders. पहला आपका जिंगोल्स है ना, जिसमें आता है जिंको बाइलोबा। दूसरा है आपका नेटल्स, जिसमें आता है एफेड्रा, नेटम, है ना, वेलबिस्टिया, ये सब आता है। तीसरा आपका साइकेडेल्स और अगला आपका कॉनिफेरल्स, है ना। ये सब ऑर्डर है, बस नाम याद रखोगे, इसके बारे में हमें थोड़ा बहुत भी पढ़ाई लिखाई करनी नहीं है। एनसीईआरटी में बिल्कुल भी मेंशन इसके बारे में नहीं है, पहले अपन पढ़ाते थे, अब नहीं। ये देखो पूरा लाइफ साइकिल आ गया आपका Gymnosperm का। मेनली किसका है, मेनली किसका लाइफ साइकिल दिखा रहा है आपको? पाइनस
Pinus.
Minus.
है ना।
Pinus.
हाँ तो देखो आप यहीं से शुरुआत कर लेते हैं, जो बातें मैंने बताई, स्पोरोफाइट से शुरू कर। स्पोरोफाइट टू एन है। अब स्पोरोफाइट में क्या बना देखो, इसी में आपका स्पोरोफिल होता है, फीमेल कोन, और इधर क्या है देखो तो मेल कोन, है ना। फीमेल कोन में क्या होगा, मेगा स्पोरोफिल, और मेल कोन में क्या होगा जल्दी बताओ, माइक्रोस्पोरोफिल।
Micro
Micro.
अब मेगा स्पोरोफिल में क्या होगा, मेगा स्पोरेंजिया जो ओव्यूल को बोलते हैं, और माइक्रोस्पोरोफिल में कौन होगा, माइक्रोस्पोरेंजिया। अब माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर कौन से सेल होंगे जल्दी बताओ, माइक्रोस्पोर mother cell,
microspore mothers
Microspore mother cell.
और, और इधर कौन होंगे, मेगास्पोर मदर सेल।
mothers.
दोनों में मियोसिस हुआ, इसमें बन गया माइक्रोस्पोर, इसमें बन गया मेगास्पोर, बन गया कि नहीं जल्दी बताओ, बोलो।
Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
अब देखो, अब देखो याद रखो, जैसे ही आपका ये बना, यहाँ पे क्या हो गया, अब एन कंडीशन में आ गया। तो इस लाइन को देखो ध्यान से, इस लाइन के ऊपर सब आपका टू एन है, और इस लाइन के नीचे क्या है सब जल्दी देखो, एन है, है ना।
N.
अब देखो यह बन गया माइक्रोस्पोर, यह बन गया मेगास्पोर।
N.
अब देखो आप जानते हो मेगास्पोर अभी बताया, एक फंक्शनल मेगास्पोर जो बचता है वही क्या बनाता है आपका, female gametophyte.
Embryo.
Female gametophyte किसको बोलते हैं अपन, एम्ब्रियो सैक को। तो फीमेल गैमेटोफाइट बन गया। फीमेल गैमेटोफाइट में आपको याद हो क्या होता है, जल्दी बताओ, फीमेल सेक्स ऑर्गन होगा ना, बोलो।
Yes, sir.
Archegonia, archegonia क्या बना देगा, आर्किगोनिया क्या बना देगा, female gamete, that is egg.
Yes sir.
Female gamete.
इसका भी देख लेते हैं, माइक्रोस्पोर ही जब माइटोसिस करता है तो क्या बनाता है, जल्दी याद करो, पॉलन ग्रेन।
Pollen grains.
और पॉलन ग्रेन में ही कौन होता है, पॉलन ग्रेन में ही कौन होता है, मेल गैमीट, है ना।
Pollen grains.
अब मेल गैमीट बन गया, फीमेल गैमीट बन गया, दोनों का फ्यूजन हुआ, सिनगैमी हुआ, क्या बन गया आपका, डाइगोट।
Zygote.
डाइगोट से क्या बन गया, एम्ब्रियो। एम्ब्रियो से क्या बन गया, सीड।
Embryo.
सीड जब फर्टिलाइज कर दिया तो फिर से क्या बन गया,
Seed.
Sporophyte.
क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes, sir.
सारा को रिलेट करना है इसमें, रट्टा मारने की जरूरत नहीं। आगे देखो, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ Gymnosperms. पहला क्या आपका, edible seeds, seeds of Pinus, है ना, gerardiana called chilgoza are edible. आपने सुना भी होगा, चिलगोजा खाते भी हम लोग, सुना है, देखा है चिलगोजा, सुना है नाम, नहीं सुना है?
Yes sir. Yes sir.
चलो आगे देखो, टिम्बर मतलब इसके सीड एडिबल है। अगला क्या है, टिम्बर। Gymnosperms पजेस सॉफ्टवुड, ये किसको रिप्रेजेंट करता है Gymnosperm, देखो तो सॉफ्टवुड को, किसको, सॉफ्ट वुड है ना, तो टिम्बर में इसका यूज करते हैं अपन। पेपर, पेपर बनाने में भी इसके वुड का यूज होता है। Fibre boards, needle of Pinus, जो पाइनस का नीडल होता है ना, नीडल लाइक लीफ है ना, needle of Pinus and other conifers are used in making fibre boards that are used in making packing cases. जो पैकेजिंग पैक करने के लिए बनाते हैं ना सब कुछ अपन, है ना, वो पैकिंग करने के लिए जो बनता है आपका एनवेलप वगैरह, वो बनता है किससे आपका, needle of Pinus and other conifer से, मतलब फाइबर बोर्ड्स भी इसे बना सकते हैं। अगला क्या लिखा हुआ है, एफेड्रिन, ड्रग का नाम है, है ना। Drug ephedrine is obtained from ephedra a climber. The drug is used in curing respiratory disorder including asthma. Ephedrine drug जो है आपका एफेड्रा से निकालते हैं और इसको आस्थमा जो होता है ना, आस्थमा को ट्रीट करने में अपन इसका यूज करते हैं। टैक्सोल, ये भी क्या आपका एक एंटी कैंसरस ड्रग है जो कैंसर को ठीक करने में हेल्प करता है, ठीक है। कहाँ से निकाला गया है, बार्क से, बार्क मतलब छिलका से निकाला गया है। किस प्लांट के, जल्दी बताओ, टैक्सस। क्लियर है,
Yes sir.
बोलो
Yes sir.
Yes sir.
आगे देखो, ये तो देख ही लिया हमने, है ना। हाँ देखो अब, अब हमारा इसका लास्ट शुरू हो रहा है आपका, क्या आपका, जल्दी बताओ, Angiosperm, ठीक है।
Angiosperm.
तो Gymnosperm में देखो जो बातें मैंने थोड़ी देर पहले बताई है, आज फिर से उसको पूरे डिटेल में देखेंगे, बहुत डिटेल में। और पहले ही बता दूं आपको, जो आज मैं पूरा डिटेल आपको पढ़ाऊंगा, इस चैप्टर में उतना डिटेल नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। लेकिन यही सारी बातें आपको पढ़ना है ट्वेल्थ में जाके, जब हम पढ़ेंगे sexual reproduction in flowering plant. कौन सा टॉपिक जल्दी बताओ, sexual reproduction in flowering plant, ठीक है।
Flowering plant.
उसमें आपको ये सारी बातें पढ़नी है, तो अभी पढ़ो बाद में पढ़ो, बात तो एक ही पढ़ना तो है अपन को, तो मैं अभी पढ़ाऊंगा। प्लस यह भी आपको बता दूं कि मैंने लास्ट में नोट्स इतना लगा दिया है जितना आपको बस पढ़ना है, ये तो पूरा डिटेल बता रहा हूँ मैं इसका, ताकि पूरा कॉन्सेप्ट ही बन जाए इसके ऊपर। लेकिन जिसको लगा कि सर ये बाद में ही पढ़ लेंगे ट्वेल्थ में अपन, उसके लिए इतना आपके चैप्टर में दिया हुआ है उसका नोट्स भी लास्ट में लगा हुआ है, आप इतना देखो, ये समरी है उसका, मैं पूरे डिटेल में बताऊंगा, लेकिन आपको इतना ही करना है। दिख रहा है समरी आपको, जल्दी बताओ Gymnosperm का, जल्दी बताओ।
Yes sir.
एक पेज, दूसरा है ना, और ये तीसरा, इतना में आपका खत्म है यहाँ तक। आई बात समझ, जल्दी बताओ। आपको करना इतना ही है, लेकिन मैं पूरा इसको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे कैसे सब कुछ का फॉर्मेशन होता है, ताकि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो यहाँ पे, ठीक है।
Yes sir.
करना तो हमें ट्वेल्थ में ही है सारी चीज़ें, बहुत बेहतरीन तरीके से देखेंगे, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है, जो कल बताया था मैंने वही सब है। आज थोड़ा अच्छे से इसको बता दे रहा हूँ ताकि तुम इसको भूलो नहीं पूरा। अरे पूरा आप देखो, अभी जो समझ लेगा ना, ये ट्वेल्थ में करना ही करना है आपको, तो अभी समझ लोगे, बहुत बेहतरीन तरीके से कॉन्सेप्ट पहले से बन जाएगा आपका। चलो देखो, तो Gymnosperm अपन को देखना है। Gymnosperm किसको बोलते हैं भाई अपन, फ्लावरिंग प्लांट को। किसको बोलते हैं, Flowering plant.
Flowering plant.
इसको अपन स्पर्मेटोफाइट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं जल्दी बताओ, Spermatophytes, है ना।
Spermatophyte.
Gymnosperm को अपन क्या बोल सकते हैं, स्पर्मेटोफाइट्स।
Spermatophyte.
आगे देखो, एंजियोस्पर्म्स, एंजियोन मीन्स होता है वेसल, एंड स्पर्मे मतलब क्या होता है आपका, सीड।
Seed.
यह पहला ऐसा प्लांट होगा जिसके अब जाइलम में क्या आ जाएगा, जल्दी बताओ, वेसल।
Vessel.
Vessel.
Xylem vessel.
हाँ तो एंजियोन मतलब वेसल और स्पर्मिया मतलब क्या होता है आपका? सीड, है ना?
Seed.
Are those plants in which seeds are formed inside fruit. याद करो पिछले में भी आपका सीड बना था, लेकिन कैसा सीड था? नेकेड सीड,
Fruit.
Naked
याद है?
Neck.
seed.
Yes sir.
क्योंकि वहाँ पे किसका फॉर्मेशन नहीं हुआ था?
Yes sir.
फ्रूट का फॉर्मेशन नहीं हुआ था।
Fruit.
Ovary.
Fruit cover.
लेकिन यहाँ पे अब फ्रूट बनेगा और फ्रूट के अंदर क्या होगा आपका,
Seed.
Seed.
है ना? तो यहाँ पे सीड आपका नेकेड नहीं है, है ना? तो वही लिख रहा है angiosperms are those plants in which seeds are formed inside fruit and the sporophylls are organised into किसमें? फ्लावर्स। पहली बार आपको फ्लावर भी देखने को मिल रहा है। जो स्पोरोफिल था ना, फ्लावर कैसे बनता है? लीफ के ही मॉडिफिकेशन होते हैं, तो क्या बन जाता है आपका? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, फ्लावर्स।
Flower.
तो आपका यहाँ पे देखो स्पोरोफिल्स आर अरेंज इनटू किसमें? फ्लावर में।
Flowers.
इसीलिए तो एक ही आपका फ्लावरिंग प्लांट है, कौन है आपका? एंजियोस्पर्म। फ्लावर किसमें आते हैं? बस एंजियोस्पर्म में।
Angiosperm.
आगे देखो, these are the flowering plants whose ovules are enclosed in the ovary. ये ऐसे फ्लावरिंग प्लांट है जिसका ओव्यूल किसके अंदर है? किसके अंदर है?
Ovary.
ओवरी के अंदर है। जबकि आप उसमें, उसमें क्या देखा था आपने? जिम्नो में, जिम्नो में क्या नहीं था?
Ovary absent था.
जिम्नो में क्या नहीं था? ओवरी नहीं था।
Ovary.
ठीक है, these are the flowering plants whose ovules are enclosed in the ovary and hence seed are enclosed in the fruit.
Fruit.
इसीलिए इसका सीड किसमें इंक्लूड है? बोलो सर अभी ओवरी बोलो, अभी अब बोलो कि फ्रूट। अरे भाई ओव्यूल सीड बनाता है और उसके बाहर में जो ओवरी है क्या बना देता है बाद में?
Fruit after fertilization.
Fruit.
आई बात समझ? अब देखो एंजियोस्पर्म को अपन क्या बोलते हैं? स्पर्मेटोफाइट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्पर्मेटोफाइट्स। ठीक है, अब आगे देखो, ये देखो आपका बाहर वाला लेयर क्या है आपका? ओवरी है। अंदर वाला लेयर क्या आपका? ओव्यूल। दिख रहा है?
Ovule.
ठीक है, ओवरी बाद में जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो ओवरी डेवलप्स इनटू किसमें?
Yes.
Fruit.
Fruit.
And ovule develops into किसमें?
Seed.
Seed.
आगे देखो एंजियोस्पर्म में अगला point, this is the largest group of plant. सबसे लार्जेस्ट ग्रुप है प्लांट का, कौन आपका? Angiosperm occurring in a wide range of habitat. सबसे स्मॉलेस्ट ग्रुप कौन है ये बताओ?
Bryophyte.
सबसे स्मॉलेस्ट ग्रुप कौन था? Gymnosperm. कल ही तो पढ़ा था।
Yes sir. Gymnosperm.
हाँ, this is the largest group of plant occurring in a wide range of habitats. मतलब इसका हैबिटेट का वाइड सब जगह मिल जाता है, पानी में देख लो, लैंड पे मिल लो, सब जगह मिल। They range in size from tiny, आप जानते हो एंजियोस्पर्म का साइज आपका एकदम छोटा से लेके एकदम बहुत लंबा लंबा तक है, मतलब साइज भी बहुत ज़्यादा क्या है, वेरिएबल है। The range in size from tiny, tiny मतलब बहुत स्मॉल, ऑलमोस्ट माइक्रोस्कोपिक, देखो ना, मतलब एकदम जिसको देखने के लिए किसका यूज करना पड़ेगा जल्दी बताओ, माइक्रोस्कोप का, इतना छोटा भी होता है इसमें।
Microscope.
Micros.
The range in size from tiny almost microscopic, for example क्या एग्जाम्पल है जो माइक्रोस्कोपिक एंजियोस्पर्म है उसका एग्जाम्पल क्या है जल्दी बताओ, वॉल्फिया। वॉल्फिया क्या आपका देखो क्या लिखा हुआ है, स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट क्या लिखा हुआ है, एंजियोस्पर्म।
Angiosperm.
आई बात समझ? वॉल्फिया क्या आपका स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म है, ठीक है।
Smallest angiosperm.
हाँ, आगे देखो, तो they range in size from tiny almost microscopic Wolffia, बहुत छोटा था लगता है कि माइक्रोस्कोप से देखोगे तब जाके बहुत बेहतरीन, to tall trees of eucalyptus, है ना, ओवर हंड्रेड मीटर। देखो ये जो यूकेलिप्टस का ट्री है आपका, लगभग कितना हाइट में होता है देखो तो हंड्रेड मीटर से भी ज़्यादा।
Hundred metres.
आई बात समझ? कहने का मतलब इसमें बहुत सारे प्लांट बहुत सारे वेरिएबल मतलब हाइट के हैं, कोई बहुत छोटा है, कोई बहुत लंबा है, कोई मीडियम साइज है, है ना, हर टाइप के प्लांट मिलते हैं Angiosperm के। Angiosperms are divided into two classes. आप जानते हो कि दो क्लास में Angiosperm को अपन बांटते हैं, monocot and monocot and dicot.
Dicot.
जिसमें एक कॉटिलेडन होगा उसको क्या बोलेंगे?
Mono
monocotyledon, और जिसमें दो Cotyledon होगा उसको क्या बोलेंगे?
Monocot.
डाइकॉटिलेडन, है ना।
Monocotyledon.
तो वही लिख रहा है, Angiosperms are divided into two classes on the basis of number of embryonic leaf और कॉटिलेडन।
Dicotyledon.
कॉटिलेडन क्या आपका बताया तो, एक कॉटिलेडन क्या आपका एम्ब्रियोनिक लीफ है ना, लीफ ही आपका मॉडिफाई करके क्या बनाता है, चलिए बताओ। कॉटिलेडन कुछ अलग नहीं है, कॉटिलेडन भी क्या है, मॉडिफाइड क्या है आपका लीफ है, क्या है जल्दी बताओ, मॉडिफाइड लीफ, ठीक है।
Leaf.
Leaf.
तो इसी के नंबर पे कि एम्ब्रियोनिक लीफ बोल दो या कॉटिलेडन बोल दो, कितना नंबर है, एक है तो बोल देंगे मोनोकॉट, और दो है तो क्या बोल देंगे,
Dicot.
तो डाइकॉटिलेडन, इसको डाइकॉट बोलते हैं। Dicots are flowering plant which are characterized by presence of कितने cotyledon, two cotyledons in the seed.
Two cotyledon.
इसके सीड में कितने कॉटिलेडन होंगे भाई, दो होंगे, ठीक है।
Two.
फॉर एग्जांपल, अब याद रखने का यही पूछेगा, एग्जांपल दे देगा, बोलेगा कि भाई बताओ ये डाइकॉट प्लांट है या मोनोकॉट है, तो pea, rose, eucalyptus, mustard, cotton, acacia, sunflower, mango, सब कैसे प्लांट है, डाइकॉट। कैसे है?
Dicot.
Dicotyledon.
हाँ चलो आगे देखते हैं। मोनोकॉटिलेडन्स या इसको मोनोकॉट बोलेंगे। Monocots are angiospermic और flowering plants which are characterized by the presence of a single cotyledon in the seed. इसके सीड में कितने कॉटिलेडन होंगे जल्दी बताओ, single Cotyledon.
One.
Single.
For example banana, जितने भी सीरियल्स होते हैं ना जैसे राइस, व्हीट, ये सब, ये सब मोनोकॉट होते हैं। Banana, cereals, for example rice, wheat, palm, है ना, ग्रास, बैम्बू, ऑर्किड्स, ये सब क्या है भाई, सब क्या है, मोनोकॉट है, ठीक है।
Monocot.
Monocotyledon.
अब फ्लावर, अब फ्लावर का डेफिनेशन दिया हुआ कि फ्लावर क्या होता है भाई। अब flower is a modified shoot which are meant for reproduction, यही फ्लावर का डेफिनेशन है। आप, आपको याद होगा ना, रेडिकल क्या बनाता है, रूट, और ऊपर का जो भी पार्ट होता है प्लूम्यूल क्या बनाता है, शूट, है ना।
Two.
तो शूट ही, Shoot में ही मॉडिफिकेशन होता है तो सब कुछ बनता है, स्टेम बनता है, लीफ बनता है, फ्लावर बनता है, बनता है कि नहीं जल्दी बताओ।
Shoot.
Yes,
बोलो। तो फ्लावर फ्लावर को कैसे डिफाइन करेंगे?
Yes,
फ्लावर इज़ अ मॉडिफाइड क्या? क्या? शूट है ना?
Shoot.
Shoot.
Which which are meant for meant for reproduction <clears throat> क्योंकि पता होना चाहिए तुम्हें फ्लावर के अंदर ही सारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते होते कि नहीं? एंड्रोशियम गाइनोशियम है ना?
Yes sir.
तो फ्लावर ही वह जगह है जहाँ पे प्लांट में क्या होता है, जल्दी बताओ। रिप्रोडक्शन
Reproduction.
आगे देखो। The male and female sex organs of a flower are stamen और पिस्टिल और कार्पल रेस्पेक्टिवली पक्की बात है, सबको पता होगा ये चीज़ कि मेल सेक्स ऑर्गन किसको बोलते हैं भाई?
Stamen.
स्टेमन को बोलते हैं बोलते हैं ना? ये पता है ना सबको?
Yes
बोलो।
Yes sir.
है ना? और फीमेल सेक्स ऑर्गन किसको बोलते हैं अपन? पिस्टिल या Carpel.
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 Female sex organ किसको बोलते हैं अपन? पिस्टिल और कार्पल। याद है ना? अब देखो ईच स्टेमन आप अब हम थोड़ा सा स्ट्रक्चर पे आ रहे हैं। स्टेमन कल ही बता दिया था मैंने कि स्टेमन में क्या क्या होगा पिस्टिल में क्या क्या होगा, ये सब बातें हमें पढ़ना है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लेकिन कॉन्सेप्ट अपन यहाँ पे डेवलप कर रहे हैं। ईच स्टेमन कंसिस्ट ऑफ़ दो पार्ट होगा a slender filament anther at the tip यही होता है ना स्लेंडर मतलब होता है स्ट्रेट इरेक्ट आपको पता है ना कि हर जो स्टेमन होता है उसमें दो ही पार्ट होता है, ऐसे करके।
Yes sir.
ऐसे करके, यह क्या आपका?
Filament.
Filament.
Filament और ऊपर वाला क्या आपका ये?
Anther.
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 ठीक है तो वही बोल रहा है। Each stamen consist of two parts a slender filament मतलब स्लेंडर मतलब इरेक्ट और पतला सा एक फिलामेंट होता है और इसी फिलामेंट के टिप पे क्या होता है आपका?
पतला।
एंथर होता है।
Anther.
होता है ना? तो एंथर अब देखो anther is the pollen bearing part of the stamen और एंथर में ही कौन बनता है आपका?
Yes.
आप जानते हो एंथर में किसका फॉर्मेशन होगा? पॉलन ग्रेन का।
Grain.
और पॉलन ग्रेन कहाँ पे होता है? एंथर के अंदर ही होता है ठीक है? तो यही लिख रहा है anther is the pollen bearing part of the stamen the anther encloses microsporangia where the microspore mother cells undergo meiosis to form microspore tetrad. कल बताया था ना? याद होगा तो कल मैंने बताया था ये।
टेट्राड.
ये देखो एंथर है कल बताया था ऐसा करके कि नहीं? जल्दी बताओ।
Yes sir.
ये Anther है आपका।
Yes sir.
Yes sir.
Anther के चारों कॉर्नर पे क्या होता है? माइक्रो स्पोरेंजिया होता है ना? जल्दी बताओ।
Yes sir.
Yes, sir.
इसी माइक्रो माइक्रो स्पोरेंजिया को क्या बोलते हैं अपन? पॉलन सैक ठीक है? अब इस माइक्रो स्पोरेंजिया में क्या होगा? माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होगा कि नहीं?
Mother cell.
जल्दी बताओ।
Yes sir.
अब इस माइक्रोस्पोर मदर सेल का जब आपका मियोसिस होगा तो बनेगा क्या?
होगा sir.
माइक्रोस्पोर टेट्राड और इसी माइक्रोस्पोर टेट्राड में जब आपका डेवलपमेंट होता है माइटोसिस होता है तो क्या बना देता है वो? Pollen grain वही बात लिखा हुआ है यहाँ पे।
Pollen grains.
ये anther is the pollen bearing part of the stamen the anther encloses microsporangia where the microspore mother cells undergo meiosis to form microspore tetrad. Microspores develop into वही माइक्रोस्पोर में जब माइटोसिस होगा तो किसमें डेवलप होगा? जल्दी बताओ। पॉलन क्लियर है सबको?
Yes sir.
Yes, sir.
अब देखते हैं अपन फ्लावर पार्ट्स, या इसको बोलते हैं फ्लोरल वर्ल। क्या बोलते हैं भाई? ये टर्म बार बार यूज होगा, इसको क्या बोलते हैं? वर्ल। तो वर्ल मतलब क्या होता है? पार्ट। कि एक फ्लावर में कितने, मेनली जो टर्म यूज बुक ये करता है वर्ल्ड, है ना, पार्ट नहीं यूज करता। कौन सा टर्म यूज करता है? फ्लावर, फ्लोरल पार्ट्स या फ्लोरल क्या यूज करेगा जल्दी बताओ?
Whorl.
वर्ल। वर्ल मतलब पार्ट होता है, सीधी बात। तो आप जानते हो एक फ्लावर में चार ही पार्ट होता है, calyx, Corolla, androecium and gynoecium, होता है कि नहीं?
Yes sir.
ये बात जानते हो कि नहीं कि फ्लावर में चार पार्ट होते हैं, calyx, Corolla, androecium and गाइनोशियम, है ना।
Yes sir. जानते हैं।
अब देखो जो कैलिक्स और कोरोला है ना, इसको अपन बोलते हैं नॉन इसेंशियल पार्ट। क्या बोलते हैं जल्दी बताओ? Non essential part.
Non essential.
Non-essential.
Non essential मतलब सर इसका कोई जरूरत नहीं है, जरूरत है बिल्कुल है। इसको नॉन इसेंशियल इसलिए बोलते हैं कि यह दोनों जो है आपका कौन, कैलिक्स और corolla, does not participate in reproduction, does not directly participate in किसमें, जल्दी बताओ।
Reproduction.
मतलब ये रिप्रोडक्शन के प्रोसेस में डायरेक्टली प्रोसेस मतलब आपका पार्टिसिपेट नहीं करता है, इसीलिए हम दोनों को क्या बोलते हैं, नॉन इसेंशियल।
Reproduction.
और एंड्रोशियम और गाइनोशियम, आप जानते हो androecium gynoecium, male sex organ and female sex organ, ये दोनों डायरेक्टली पार्टिसिपेट करता है कि नहीं रिप्रोडक्शन में, जल्दी बताओ, है ना। इसीलिए, इसलिए इसको
Yes, sir.
Yes sir.
बोलते हैं कैसा पार्ट, देख लो, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, इसेंशियल पार्ट। याद रखने का, Out of four part calyx corolla को अपन बोलते हैं नॉन इसेंशियल, और एंड्रोशियम गाइनोशियम को क्या बोलते हैं जल्दी बताओ, इसेंशियल, क्योंकि वो डायरेक्टली
Essential part.
Essential.
किसमें पार्टिसिपेट करता है,
Part.
Essential.
किसमें पार्टिसिपेट करता है, रिप्रोडक्शन।
Reproduction.
अब देखो कैलिक्स के यूनिट को क्या बोलते हैं अपन, क्या बोलते हैं जल्दी देखो, सेपल्स।
Sepal.
मतलब बहुत सारा सेपल
Sepal.
Sepal.
जब मिल जाता है ना, बहुत सारा सेपल जब मिल जाता है उसी को क्या बोलते हैं अपन, क्या बोलते हैं, कैलिक्स।
Calyx.
Calyx.
आई बात समझ, आई बात समझ। अब देखो एक बात ध्यान रखना, जब भी आप फ्लावर की स्टडी करोगे फ्लावर में चार पार्ट मिलेंगे, लेकिन यू हैव टू रिमेंबर कि जो ऑर्गेनाइजेशन होता है फ्लावर का वह फिक्स होता है, मतलब उसको हम चेंज नहीं कर सकते। मान लो कि एक फ्लावर में बना रहा है ऐसे करके, ये आपका पैडिशल होता है, थैलेमस होता है, बता रहा हूँ थोड़ी देर, बस ये समझो। जो सबसे बाहरी पार्ट होगा ना, आउटर मोस्ट, हमेशा कौन होगा जल्दी बताओ, कैलिक्स। कौन होगा जल्दी बताओ, कैलिक्स।
Calyx.
Calyx.
कैलिक्स के अंदर, कैलिक्स के अंदर कौन होगा आपको हमेशा, कोरोला।
Calyx. Corolla.
Corolla.
कोरोला के अंदर हमेशा क्या होगा आपका यहाँ पे, एंड्रोशियम।
Andro.
कौन होगा भाई,
Androecium.
Androecium.
एंड्रोशियम, है ना। एंड्रोशियम के कौन रिप्रेजेंट करता है एंड्रोशियम को, स्टेमन, है ना। और सबसे सेंटर में हमेशा कौन होता है, कौन होता है,
Gymnosperm.
Gymnosperm.
Gynoecium.
गाइनोशियम। तो ये बात याद रखने का, इस अरेंजमेंट को हम चेंज नहीं कर सकते। Outer most will be always कौन, सेपल्स। बोलोगे सर अभी तो बोला कैलिक्स, कैलिक्स का यूनिट कौन है आपका, जल्दी बताओ, सेपल्स।
Sepal. Sepal.
Sepal.
तो सबसे बाहर में कौन होगा भाई, कैलिक्स बोल दो या
Sepal.
Calyx.
सेपल बोलो। उसके अंदर में यह जो मैंने बनाया बाहर वाला, यह क्या है आपका, पेटल्स।
Corolla.
Corolla.
पेटल्स बोल दो या क्या बोलो, कोरोला।
Corolla.
Corolla.
जैसे आपका कैलिक्स का यूनिट कौन है? सेपल्स। उसी तरह कोरोला का यूनिट कौन होता है? पेटल।
Petal.
Petals.
आई बात समझ? अब यूनिट मतलब समझ रहे हो ना?
Yes, sir.
मतलब बहुत सारे पेटल को मिला दो तो एक कोरोला बन जाता है, बहुत सारे सेपल्स को मिला दो तो एक क्या बन जाता है आपका? कैलिक्स बन जाता है, ठीक है।
Calyx.
Calyx.
इसी तरह एंड्रोशियम का यूनिट कौन है आपका? स्टेमन।
Stamen.
और गाइनोशियम का यूनिट कौन है आपका? यूनिट कार्पल और पिस्टिल।
Carpel.
Carpel.
मतलब बहुत सारे स्टेमन को मिला के गाइनोशियम बनता है, बहुत सारे कार्पल या पिस्टिल को मिला के एक क्या बनता है आपका? जल्दी बताओ, गाइनोशियम, ठीक है।
Gynoecium.
अब देखो इन चारों में कैलिक्स और कोरोला को हम कैसा पार्ट बोलते हैं? स्टेराइल पार्ट। कैसा बोलते हैं जल्दी बताओ? स्टेराइल। नॉन एसेंशियल तो बोलते ही हैं, नॉन एसेंशियल के साथ इसको क्या बोलते हैं अपन जल्दी बताओ?
Sterile.
स्टेराइल पार्ट, क्योंकि ये डायरेक्टली किसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है?
Sterile.
सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में।
Reproductive.
और एंड्रोसियम और गाइनोशियम को कौन सा पार्ट बोलते हैं? देखो फर्टाइल पार्ट, क्योंकि ये लोग क्या बनाएगा? मेल एंड फीमेल गैमीट बनाएगा कि नहीं जल्दी बताओ?
Yes sir.
Yes, sir.
हाँ अब देखो तो आपको याद रखने का कैलिक्स हमेशा सबसे आउटर मोस्ट होता है।
Yes, sir.
कैलिक्स के अंदर कौन होता है आपका? कोरोला होता है।
Corolla.
कोरोला के अंदर कौन होता है आपका? एंड्रोशियम। एंड्रोशियम को कौन रिप्रेजेंट करता है हमेशा? स्टेमन।
Seven.
एंड्रोशियम को कौन रिप्रेजेंट करेगा? स्टेमन करेगा। एंड्रोशियम का यूनिट क्या होता है?
Stamen.
स्टेमन, है ना। और गाइनोशियम को हमेशा कौन रिप्रेजेंट करता है? कार्पल और पिस्टिल।
Carpel.
तो कार्पल और पिस्टिल सबसे सेंट्रल पार्ट होता है, बीचों बीच होता है, सबसे बीच में। तो इस आप सीक्वेंस को चेंज नहीं करोगे। आउटर मोस्ट इज कौन? कैलिक्स। उसके बाद कौन है सेकंड नंबर पे?
Calyx.
Calyx.
Corolla.
सेकंड नंबर पे कोरोला।
Corolla.
Corolla.
थर्ड नंबर पे कौन? एंड्रोशियम।
Androecium.
और सबसे और सबसे सेंटर
Androecium.
Gynoecium.
में कौन? सबसे सेंटर में कौन?
Gyno.
Gymnoecium.
गाइनोशियम। क्लियर है?
Yes sir, clear है।
ठीक है, तो वही बात लिखा हुआ देखो, यूनिट इसका सेपल है कैलिक्स का, आउटर मोस्ट वर्ल या पार्ट होता है, है ना, स्टेराइल होता है क्योंकि does not take part in इसमें रिप्रोडक्शन में, या क्योंकि कोई गैमीट सब नहीं बनाता इसलिए इसको क्या बोल देते हैं? कैलिक्स को क्या बोलते हैं अपन जल्दी बताओ? स्टेराइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बोलो?
स्टेराइल बोलते हैं।
हाँ आगे देखो, does not take part in reproduction इसलिए स्टेराइल बोलेंगे। तो काम क्या है इसका? Gives protection to the bud. इसको प्रोटेक्शन देता है बड को inside as this calyx does not open.
Bird
ये कैलिक्स हमेशा ऐसे बंद होता है, जो बड आपका बाद में निकल रहा है ना, आप जानते हो ना फ्लावर में जो फ्लावर है सब किससे निकलता है? बड से निकलता है ना, जो भी स्ट्रक्चर है। बात समझ में आ रही है? तो ये बर्ड को क्या करता है, कोई भी बर्ड आपका निकलेगा ना तो इसको ऐसे इनक्लोज करके रखेगा, बंद करके रखेगा।
Hmm.
तो सिंपल सी बात, कैलिक्स का फंक्शन क्या हो गया? प्रोटेक्शन ऑफ, प्रोटेक्शन ऑफ, बोलो, protection of bud.
बर्ड
Newly form, newly form buds का क्या करता है?
Bird.
प्रोटेक्शन करता है। इसका काम यही है।
प्रोटेक्शन करते हैं।
और जनरली जो आपका कैलिक्स होता है ना, ग्रीन इन कलर होता है। किस कलर का होता है जल्दी बताओ? green.
Green in colour.
Green.
दूसरा आ गया अपन किसमें? कोरोला में। इसका यूनिट क्या होगा भाई? पेटल्स, ठीक है।
That
जस्ट इसका लोकेशन क्या होगा?
Petals.
Just inner to the, just inner to the calyx, calyx के
Palette.
Calyx.
जस्ट अंदर ही होगा, ठीक है। और देखो क्या लिखा हुआ है, आर ब्राइटली कलर्ड। ये कैसा कलर था देखो तो ऊपर वाला कैलिक्स ग्रीन कलर
Green.
Green.
है ना।
Green.
और ये इसका कलर कैसा है देखो तो brightly coloured to attract insect for pollination. ये जो आप बोलते हो ना कि प्लांट में पॉलिनेशन होता है, होता है कि नहीं? जल्दी बताओ,
Yes sir.
Yes, sir.
है ना। ये पॉलिनेशन के लिए एक बताओ कि मान लो कि किसी का पॉलिनेशन इंसेक्ट के थ्रू होना है, तो इंसेक्ट को अट्रैक्ट करोगे तभी तो आपके पास आएगा वो, है कि नहीं?
Yes sir.
चलिए बताओ।
Yes sir.
तो इसका
Yes, sir. Yes, sir.
Yes sir.
वो काम कोरोला करता है, ब्राइटली कलर्ड होता है कि ब्राइट कलर देखे ना इंसेक्ट इसके पास आते हैं ताकि पॉलिनेशन। आई बात समझ? तो कोरोला का फंक्शन क्या होगा? हेल्प्स इन, हेल्प्स इन क्या? पॉलिनेशन।
Pollinated.
Pollination.
Pollination.
Oh, oh, pollination.
इसमें हेल्प करता है, पॉलिनेशन में हेल्प करता है, ठीक है। अगला है एंड्रोशियम, इसके बारे में बेहतर जानते हो, स्टेमन है, स्टेराइल है, इसी में क्या बनेगा आपका? पॉलिन ग्रेन। और गाइनोशियम क्या है आपका? यूनिट इसका कार्पल एंड पिस्टिल, और ये भी फर्टाइल है, सेंट्रल पार्ट है, और इसमें क्या बनेगा? एग। बनेगा कि नहीं गाइनोशियम में एग? जल्दी बताओ।
Yes sir.
Yes, sir.
Hmm.
सब कल बता दिया है मैंने, आज भी वही सब बता रहा हूँ मैं। आगे देखो, यही आपका फ्लावर का पूरा पार्ट है जो मैंने बता दिया। सबसे बाहरी वाले यूनिट को क्या बोलेंगे? यह वाला देखो आपका, दिस इज एप्पल, है ना।
Sepal.
Sepal.
Calyx.
अब ये देख लो, ये, ये एक चीज़ देख लो, दो चीज़ नया इसमें।
Palette.
जिस स्टॉक के ऊपर, जिस स्टॉक के ऊपर पूरे फ्लावर के पार्ट्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं? पेडिकल।
Pedicle.
क्या बोलते हैं?
Pedicle.
टिप ऑफ द पेडिकल।
Pedicle.
देखो ऐसा है कुछ, टिप ऑफ द पेडिकल। अभी मैंने डायग्राम बनाया था, आपने देखा होगा, यह पेडिसिल है, लेकिन टिप जो होता है ना पेडिकल का, वो स्वेलन हो जाता है, तब इसी को क्या बोलते हैं अपन? थैलेमस।
Thalamus.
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 क्या बोलते हैं अपन? चलिए बताओ, थैलेमस।
Thalamus.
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 थैलेमस क्या है? पेडिसिल ही है, लेकिन वो टिप पे जाके स्वेलन हो जाता है। The swollen portion of pedicel is called क्या बोलते हैं? थैलेमस।
Thalamus.
Thalamus.
और इस थैलेमस से ही आपका फ्लावर के चारों पार्ट अटैच होते हैं। देखो आप, थैलेमस से ही अटैच होगा, इधर होगा कौन आपका? सेपल्स। यहाँ पे कौन होगा आपका?
Palette.
Petal.
पेटल्स। यहाँ
Corolla.
Petal.
पे कौन होगा आपका? एंड्रोशियम। यहाँ पे कौन होगा आपका?
Androecium.
Gynoecium.
गाइनोशियम।
Gynoecium.
Gynoecium.
तो जो फ्लावर के चारों पार्ट है किससे अटैच होते हैं? देखो ना किससे अटैच होते हैं? थैलेमस।
Thalamus.
क्लियर है? अभी तो बता ही दिया।
Yes sir.
Sir.
सबसे आउटर वाला सेपल्स होगा, सेपल मतलब कैलिक्स। उसके बाद अंदर में कौन होगा? पेटल्स होगा, पेटल्स
Calyx.
Corolla.
मतलब कोरोला।
Corolla.
उसके नीचे में कौन होगा आपका?
Corolla.
एंड्रोशियम। और एंड्रोशियम के नीचे कौन होगा? गाइनोशियम। और गाइनोशियम को कौन रिप्रेजेंट करता है?
Gynoecium.
कार्पल। तीन पार्ट होगा, यह क्या आपका स्टिग्मा, यह क्या आपका स्टाइल, और सबसे नीचे में कौन होगा?
Carpel. Style.
ओवरी।
Ovary.
क्लियर है?
Ovary.
Ovary.
क्लियर है?
Yes, sir.
Yes sir.
अब आगे देखो, तो उसका तो देख लिया। अब एंड्रोशियम देखते हैं। एंड्रोशियम कौन रिप्रेजेंट करता है भाई?
Stamen.
Stamen.
कौन रिप्रेजेंट करता है एंड्रोशियम? एंड्रोशियम मतलब मेल सेक्स ऑर्गन।
Stamen.
कौन है आपका? स्टेमन। यूनिट कौन है? स्टेमन। बहुत सारे स्टेमन को मिला दो तो एंड्रोशियम बनता है। अब देखो स्टेमन, स्टेमन में आपको पहले ही बता दिया दो पार्ट होगा। ऊपर वाले टिप वाले पोर्शन को क्या बोलते हैं?
Anther.
एंथर।
Anther.
तो कैसा पार्ट है? फर्टाइल पार्ट,
Fertile.
Fertile.
क्योंकि एंथर में बनेगा क्या आपका? पॉलन
Pollen
Grain.
ग्रेन, है ना।
grain.
और नीचे वाला पार्ट को क्या बोलते हैं अपन? फिलामेंट।
Filament.
तो कैसा पार्ट है?
Filament.
स्टराइल पार्ट,
Sterile.
Thalamus.
क्योंकि ये कुछ नहीं बनाता है। तो देखो आप, तो स्टेमन के दो पार्ट हो गए, anther and anther and filament. Clear है? अब उसी एंथर का देखो, उसी एंथर का हमने एक ट्रांसवर्स सेक्शन ले लिया। ऐसे एंथर था, इसको ऐसे कट करके ट्रांसवर्स सेक्शन ले लिया, तो ट्रांसवर्स सेक्शन में ऐसा कुछ आपको डायग्राम नजर आएगा। किसका? किसका? एंथर। आ रही बात समझ? जल्दी बताओ।
Yes sir.
Yes sir.
अब देखो, अगर ढंग से देखोगे तो यह एंथर का एक डायग्राम है।
Yes sir.
अब आप ढंग से देखो, इसमें एंथर में आपको दो तीन बातें याद रखना है। क्या क्या याद रखना है? ये मोस्टली कैसा होता है, देखो क्या लिखा हुआ, मोस्टली कैसा देखो तो क्या लिखा हुआ, बाइलोब्ड एंड डाइथिकस।
Bilobed. Bilobe.
क्या बोलते हैं भाई? मोस्टली बाइलोब्ड एंड डाइथिकस और टेट्रा स्पोरेंजिएट।
Diphysis.
और कितने स्पोरेंजिएट होते हैं? टेट्रा स्पोरेंजिएट।
Four.
अब चलो इसको अपने
Four.
Four.
तरीके से मैं बताता हूँ। देखो एक एंथर का अपन स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ठीक है। ये देखो आप, दिख रहा है सबको? जल्दी बताओ।
Yes.
अब देखो इसमें ले लेते हैं अपन, हर कॉर्नर पे एक एक क्या होता है बेटा?
Microsporangia.
Microsporangia.
हर कॉर्नर पे एक एक क्या होगा?
Microsporangia.
माइक्रो। क्लियर है? क्लियर है, है ना?
Yes sir.
हर कॉर्नर पे एक एक क्या है बेटा ये? This is, this is micro
Microsporangia.
Sporangia. Clear है? बोलो। अब देखो,
Yes sir.
Yes sir.
अब एंथर के अपन फीचर लिख रहे हैं, क्या लिख रहे हैं हम, क्या देख रहे हैं भाई? हमारा डायग्राम किस चीज का बना हुआ है? यहाँ पे इसके फीचर लिखते हैं हम।
Features
हम किसका डायग्राम देख रहे हैं भाई? एंथर का।
and
Anther.
अब इसके फीचर थोड़ा लिखते हैं। देखो कितने स्पोरेंजिया नजर आ रहे हैं इसके अंदर?
Four.
four.
फोर। चलो एक बात समझ गए आप।
Four.
दूसरी बात, बाई लोब्ड आपको नजर आ रहा है कि नहीं? एक लोब देखो ढंग से देखना, एक लोब आपको ऊपर वाला नजर आ रहा है और एक लोब नीचे वाला नजर आ रहा है, आ रहा है कि नहीं?
Yes sir.
जल्दी बताओ।
Yes.
Yes sir.
Yes.
Sir.
देखो ना, एक लोब ऊपर और एक लोब किधर है आपका? नीचे। तो एंथर का पहला कैरेक्टर क्या हो गया? बाई लोब्ड होता है। कैसा होता है? मैं मतलब हमेशा नहीं होता बेटा, आपको मल्टी मतलब सिंगल लोब भी हो सकता है, लेकिन हमेशा की बात नहीं करें। मोस्टली, मोस्टली कैसा होता है जल्दी बताओ?
Bilobed.
मोस्टली कैसा होगा जल्दी बताओ?
Bye.
बाई लोब्ड। मोस्टली ये बाई लोब्ड ही होता है, ये याद रखने का। तो एंथर आपका पहला फीचर क्या हो गया इसका? मोस्टली कैसा होगा जल्दी बताओ?
Five
मोस्टली बाई लोब्ड।
Bilobed.
मोस्टली कैसा होगा? बाई लोब्ड। पहली बात, पहली बात।
Bilobed.
चलो तो एक लोब आपको दो लोब दिख गया। उसके बाद देखो दो थीका भी दिख रहा है। थीका मतलब पार्टीशन। अगर ऐसे ऐसे देखे तो पहला थीका ए इधर वाला और सेकंड वाला ए दिख रहा है कि नहीं? जल्दी बताओ।
ठीक है मतलब पार्टीशन होता है, जल्दी बताओ, दिख रहा है?
Yes.
जल्दी बोलो।
Yes.
Yes, sir.
दोनों एंगल से देखो ना आप, इस एंगल से देखा हमने, इसको लोब बोलेंगे, एक लोब इसको ऊपर, एक लोब इसके नीचे, तो लिख दिया बाई लोब। अब थीका देखो, एक थीका इधर और एक थीका इधर है कि नहीं, जल्दी बताओ।
Yes, sir.
Yes sir.
Theca मतलब पार्ट होता है, तो देखो इसीलिए इसको बोलते हैं मोस्टली बाईलोब्ड एंड डाइथिकस।
Yes, sir.
क्या बोलते हैं बेटा?
Bithecous.
डाइथिकस है ना, मोस्टली बाईलोब्ड एंड क्या बोलेंगे जल्दी बताओ? डाइथिकस।
Dithecous.
अगला फीचर, कितने माइक्रोस्पोरेंजिया नजर आ रहा है इसमें, जल्दी बताओ।
Tetra.
Four.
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 फोर नजर आ रहा है ना, क्या बोलेंगे?
Yes.
टेट्रा स्पोरेंजिएट। क्या बोलेंगे जल्दी बताओ? टेट्रा स्पोरेंजिएट।
Tetrasporangia.
आई बात समझ, जल्दी बोलो।
Yes, sir.
Yes.
यह आपका एंथर का डायग्राम हो गया। सिंपल सी बात कि anther is mostly bilobed, dithecous and tetra and tetra sporangiate.
Sporangia.
यही फीचर बताना, टेट्रा स्पोरेंजिएट, क्योंकि चार माइक्रोस्पोरेंजिया है, एक दो तीन चार, इसीलिए बोलते हैं टेट्रा स्पोरेंजिएट। मोस्टली ऐसा होता है, नॉट ऑलवेज। क्लियर है बेटा? चलिए बताओ।
Yes, sir.
Yes, sir.
अब चलो अब आगे की कहानी पे आते हैं। ये जो माइक्रोस्पोरेंजिया है इसके अंदर बहुत सारे हजारों सेल्स होते हैं, है ना। उस सेल्स को अपन क्या बोलते हैं? Microspore mother cells.
Micro mother
Mother cells.
देखो ऐसे करके बहुत सारे सेल्स होंगे सब में। सेल्स को क्या बोलेंगे अपन? Microspore
Mother cell.
Mother.
Mother cells. इन सब में हजारों सेल्स होगा। सारे सेल्स को क्या बोलते हैं जल्दी बताओ? Microspore mother cell.
Mother cells.
Anther, Anther आपका टू एन कंडीशन में होता है, तो ये सारे सेल्स भी किस कंडीशन में होंगे?
mother cells.
टू एन कंडीशन में, डिप्लॉइड होगा सब।
Two N condition.
आई बात समझ, जल्दी बताओ।
Yes, sir.
तो दीज सेल्स आर कॉल्ड क्या बोलते हैं इसको? दीज सेल्स आर कॉल्ड, ये सारे सेल्स को क्या बोलते हैं पर? Microspore, microspore
Mother cell. Mother cell.
Mother cells. ये बात समझ में आ रही है? जल्दी बताओ।
Yes, sir.
Yes, sir.
और ये सब के सब किस कंडीशन में है अभी?
Yes, sir.
टू एन कंडीशन,
Two N
Diploid.
Two and condition.
ठीक है। अब देखो आप खुद से बताओ, माइक्रोस्पोर मदर सेल बोल दिया मैंने, ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या बोलते हैं अपन?
Two N.
Tissue.
Tissue.
ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या बोलते हैं?
My microspore mother cell tissue.
सुनो सुनो, ग्रुप ऑफ सेल्स को क्या बोलते हैं पहले इतना बताओ ना बस। Tissue
Tissue.
Tissue.
है ना।
Tissue.
इसीलिए जब सारे माइक्रोस्पोर मदर सेल्स को आप मिला दो तो इसको हम एक टिश्यू का भी नाम देते हैं, उसको बोल सकते हैं आप स्पोरोजिनस टिश्यू। क्या बोलते हैं जल्दी बताओ? पोरो, स्पोरोजिनस,
Sporogenous tissue.
Sporogenous tissue.
Tissue.
स्पोरोजिनस टिश्यू। आई बात समझ, जल्दी बताओ।
Tissue. Yes, sir.
Hmm.
इसी को क्या बोल सकते हैं अपन जल्दी बताओ? स्पोरोजिनस टिश्यू।
Sporogenous tissue.
क्लियर है?
Yes.
Yes, sir.
Yes, sir.
अब देखो अगली बात, अब अब देखो ये हर सेल में जितने भी इसके अंदर माइक्रोस्पोर मदर सेल है ना, सब में पोटेंशियल है कि वो मियोसिस करे और क्या बनाए, माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर टेट्राड।
टेट्राड।
हर एक सेल में पोटेंशियल है, हर सेल, तो एक सेल को बाहर निकालते हैं।
Tetrad.
किसको? एक सेल को बाहर निकालना है। किस सेल को? किस सेल को जल्दी बताओ? माइक्रोस्पोर मदर सेल को निकाले बाहर, जल्दी बताओ। तो देखो एक माइक्रोस्पोर मदर सेल को बाहर निकाला हमने, एक टू एन कंडीशन में कि एन कंडीशन में, जल्दी बताओ, एन।
यस।
और ये क्या आपका microspore,
Two five bottom mother cell.
microspore Mother cells. आ रही बात समझ सबको, जल्दी बताओ।
Mother cell.
अब
Yes
Yes sir.
देखो
sir.
Yes sir.
यह माइक्रोस्पोर मदर सेल क्या करेगा अब?
Meiosis.
Meiosis.
मियोसिस, और बना देगा कितने माइक्रोस्पोर?
Four.
Tetra.
Four.
चार। क्या बन गया आपके? माइक्रोस्पोर टेट्राड,
Tetra.
Tetrad.
क्योंकि ये चारों एक साथ अटैच होता है। क्या बन गया आपका? Microspore
Tetrad.
Tetra.
Tetrad. Tetrad क्यों? क्योंकि ये सब सर एक साथ है, क्योंकि इसको एक कॉमन वॉल ऐसे पकड़ के रखता है ऐसे करके, ठीक है। इस कॉमन वॉल को क्या बोलते हैं? कैलोज बॉल। कौन सा बॉल है भाई ये?
Callose wall.
Yellow one.
इस कैलोज बॉल को अभी इतना नहीं समझना आपको, इस कैलोज बॉल को टूटता है तो चारों अलग हो जाता है। अब देखो इस माइक्रोस्पोर टेट्राड में ही अब क्या होगा आपका? डेवलपमेंट होता है। क्या होता है?
डेवलपमेंट होगा।
Development.
डेवलपमेंट। अभी ये बाद में सीखोगे, इसमें भी आप ऐसे बोल सकते हो, इसमें माइटोसिस होता है। क्या होता है बेटा? माइटोसिस। तब जाके चार क्या बना देंगे आपके?
Mitosis.
क्या बन गया चार? पॉलन ग्रेन। क्या बन गया? पॉलन ग्रेन एन होगा कि टू एन होगा? आ रही बात समझ नहीं आ रही है, जल्दी बोलो।
आ रही है।
हाँ तो क्या बन गया आपका, जल्दी बताओ। पॉलन ग्रेन।
Pollen grains.
तो पॉलन ग्रेन का फॉर्मेशन कैसे हुआ, ये बात समझ में आई सबको?
यस.
बोलो।
यस सर, समझ में आया।
चलो ये समझ में आई। एक माइक्रोस्पोर मदर सेल को निकाला, ये टू एन है, इसमें मियोसिस हो गया, क्या बन गया आपका? माइक्रोस्पोर टेट्राड। इस टेट्राड में क्या है, एक कॉमन वॉल होता है, कैलोज वॉल, इसीलिए एक साथ चिपका होता है।
Tetrad.
इसमें बाद में एक एंजाइम आता है, उससे बात की बात है। यह जो माइक्रोस्पोर टेट्राड है आपका, यह डेवलपमेंट करेगा, इसमें माइटोसिस होता है, सब बन जाता है चार आपके क्या, चार क्या बन गए जल्दी बताओ, पॉलन ग्रेन।
Mitosis. Pollen grains.
अब बात यहाँ पे क्या समझने लायक है, ऑल द फोर है ना, all four pollen grains are क्या,
Functional.
सबके सब क्या है भाई?
Functional.
सबके सब फंक्शनल होते हैं।
Function.
सारे पॉलन ग्रेन क्या होते हैं? क्या होते हैं जल्दी बताओ? फंक्शनल होते हैं। क्लियर है? जल्दी बताओ सबको।
Functional. Hmm.
क्लियर है सबको? अब आते हैं इस पे। अब देखो आप, ये बात समझ गया कि कैसे माइक्रोस्पोर मदर सेल आपका पॉलन ग्रेन बनाता है, ये बात समझ में आ गई? जल्दी बोलो।
Yes sir.
Yes, sir.
अब देखो एक पॉलन ग्रेन के अंदर देखोगे आप, है ना, क्या देखोगे? एक पॉलन ग्रेन के अंदर, हम अब एक पॉलन ग्रेन को उठा रहे हैं, या एक पॉलन ग्रेन है, एक पॉलन ग्रेन के अंदर आपको कितने सेल नजर आएंगे जल्दी बताओ? तीन।
P.
तो आपका क्या होगा?
Male gamete.
Male gamete.
N N Male gamete, और ये क्या होगा आपका?
Female.
Tube cell.
देखो यह दोनों हो गया आपका क्या?
Male gamete.
Male.
मेल गैमेट, और एक आपका क्या हो गया ये? ट्यूब सेल। तो ट्यूब सेल का न्यूक्लियस है ना बीच में, इसको न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को बोलते हैं ट्यूब न्यूक्लियस। क्या बोलते हैं अपन जल्दी बताओ? ट्यूब न्यूक्लियस,
Tube clear.
Tube nucleus.
ठीक है। तो यह एक आपका हो गया पॉलन ग्रेन। अब पॉलन ग्रेन में देखो कितना सेल कंडीशन आपको दिख रहा है, पॉलन ग्रेन में कितने सेल है? तीन है कि दो है?
तीन.
तीन है ना। इस पॉलन ग्रेन को बोलते हैं थ्री सेल्ड स्टेज में है। किस सेल्ड में है जल्दी बताओ? थ्री सेल्ड स्टेज। आई बात समझ?
Three stage.
ये पॉलन ग्रेन किस स्टेज में है जल्दी बताओ?
Yes, sir.
Three celled stage. Pollen grain two celled stage में भी होता है। मोस्टली आपका सिक्सटी परसेंट प्लांट में पॉलन ग्रेन एंथर से बाहर टू सेल्ड कंडीशन में निकलता है। टू सेल्ड कंडीशन कब बनता है? तब इसमें माइटोसिस नहीं हुआ रहता है तब। शुरू में ना पॉलन ग्रेन में दो ही सेल होते हैं, मैं आपको थोड़ा वो भी बता दूं। देखो in more than sixty percent angiosperm, कितने में भाई?
More than sixty percent.
In more than sixty percent of angiosperm pollen grains are shed at shed at two celled stage. अब ये क्या बात हो गई? देखो जब आपका माइक्रोस्पोर बना ना, ये माइक्रोस्पोर है मान लो, है ना, ये माइक्रोस्पोर में ना पहले दो टाइप के, पहला माइटोसिस होता है तो इसमें दो सेल बन जाते हैं, एक स्मॉल सेल जिसको बोलते हैं अपन वेजिटेटिव सेल, क्या बोलते हैं जल्दी बताओ?
Vegetative cell.
सॉरी रुक जाओ एक मिनट, एक स्मॉल सेल बनेगा, एक लार्ज सेल। लार्ज सेल को बोलते हैं वेजिटेटिव सेल, स्मॉल सेल को बोलते हैं अपन क्या? जनरेटिव सेल। ये देखो, this is generative cell, और लार्ज वाला को क्या बोलते हैं अपन?
Vegetative.
Vegetative. तो ये किस कंडीशन में देखो तो
Two cell.
to cell Stage में है अभी पॉलन ग्रेन आपका, या आपका माइक्रोस्पोर है। तो माइक्रोस्पोर में जब पहला माइटोसिस होता है ना आपका, तो बनता है आपका वेजिटेटिव एंड जनरेटिव सेल। तो देखो 60% से ज़्यादा Angiosperm में ना ये सारा काम कहाँ चल रहा है अभी? ये सारा काम कहाँ चल रहा है? एंथर के अंदर। कहाँ चल रहा है जल्दी बताओ?
Anther.
Anther में चल रहा है ना। एंथर के कहाँ पे? माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर चल रहा है कि नहीं, जल्दी बताओ।
Yes sir.
Yes sir.
ये बात समझ में आ रही है बेटा, नहीं आ रही है? देखो ये सारा काम यही हो रहा है ना, कहाँ पे? माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर। आपका कौन है? माइक्रोस्पोर मदर सेल। ये मियोसिस किया, बना दिया माइक्रोस्पोर टेट्राड। माइक्रोस्पोर टेट्राड में डेवलपमेंट को क्या बनेगा? पॉलन ग्रेन। ये सारा काम कहाँ चल रहा है?
Pollen.
इसके अंदर ना, इसके अंदर ना।
हाँ yes.
Hmm.
अब देखो, अब ये पॉलन ग्रेन में दो कंडीशन होता है।
Yes.
जब ये बन जाता है ना पॉलन ग्रेन, तब यह एंथर टूटता है, ऐसे रप्चर होता है एंथर, और ये पॉलन ग्रेन बाहर निकलता है। बाहर निकलेगा तब तो प्लांट के स्टिग्मा के ऊपर जाएगा। जल्दी बताओ, है कि नहीं? बोलो, है ना?
Yes.
Yes sir.
तो देखो ये जो यहाँ से निकलने का टाइम है ना, वो दो कंडीशन में निकल सकता है, एक टू शेल्ड कंडीशन में, एक थ्री शेल्ड कंडीशन में। मतलब क्या हो गया सर? टू शेल्ड कंडीशन में मतलब क्या? तो माइक्रोस्पोर बना था, वो एक माइटोसिस डिवीजन किया और बना लिया वेजिटेटिव सेल एंड क्या बना लिया? जनरेटिव सेल, और बाहर निकल गया।
Hundred.
बाहर निकल गया और बाहर निकल के कहाँ जाके गिरा है? स्टिग्मा के ऊपर। बात समझो, दोनों कंडीशन समझा रहा हूँ। ये बना लेते हैं यहाँ पे स्टिग्मा थोड़ा सा, ये मान लेते हैं यहाँ पे आपका स्टिग्मा इधर है, ध्यान दो, ठीक है। इस पे पॉलन ग्रेन आके गिरा, तो जो गिरा आपका दो कंडीशन में गिरेगा। मान लो माइक्रोस्पोर बना, माइक्रोस्पोर में डेवलप पहला माइटोसिस हुआ, बन गया क्या आपका? एक जनरेटिव सेल और एक क्या बन गया जल्दी बताओ? वेजिटेटिव सेल।
Vegetative.
दो सेल दो सेल कंडीशन है कि नहीं अभी?
Vegetative.
Yes sir.
Hmm.
उसी दो सेल कंडीशन में ये एंथर रप्चर होगा, टूटेगा और यहाँ से पॉलन ग्रेन निकलेगा, यहाँ आके गिर गया।
Yes sir.
ये जो गिरा इसमें, इसमें दो सेल है कि तीन सेल है जल्दी बताओ?
Two cell है.
दो सर।
टू सेल है, एक वेजिटेटिव और एक क्या आपका जनरेटिव। अब जब इसमें
Generative.
Generate.
गिरता है ना, ये जब गिर गया ना, तब आपका गिरने के बाद इस पे क्या होगा? अब ये छोटा वाला जनरेटिव सेल था ना, यह डिवाइड कर गया, बना दिया दो मेल गैमीट। मतलब फाइनली होना दोनों को थ्री ही है। मतलब स्टिग्मा पे गिर पे गिर के कि, किस कंडीशन में चेंज हो गया उस वाले में? जनरेटिव सेल क्या बना लिया?
Three
Three cell.
दो मेल गैमीट। और वेजिटेटिव सेल किसके तरह एक्ट किया? ट्यूब सेल की तरह। आई बात समझ?
Tube किया.
तो होना तो थ्री ही है, लेकिन फर्क क्या है?
Yes.
फर्क क्या है? सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा में टू शेल्ड कंडीशन में पॉलन ग्रेन यहाँ के गिरता है। कहाँ पे?
स्टिग्मा पे। और स्टिग्मा पे गिरने के बाद वह जनरेटिव सेल एक बार और माइटोसिस करेगा और दो मेल गैमीट बना देगा।
Stigma.
मतलब या थ्री सेल कंडीशन में चेंज हुआ, लेकिन कहाँ पे चेंज हुआ? किसके ऊपर? जल्दी बताओ,
Stigma.
Stigma.
स्टिग्मा के ऊपर। और जो बच गया forty percent, less than forty percent, उसमें वह वाला काम भी इधर ही हो जाता है।
Stigma.
मतलब जनरेटिव सेल इसके अंदर ही डिवाइड होकर कितना सेल कंडीशन बना लेता है? जल्दी बताओ, थ्री सेल।
Cell.
Three.
Three.
और तब थ्री सेल
Three cell.
Three cell.
सीधे वहां पहुंचता है। आई बात समझ? Difference
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
आई बात समझ? मतलब होना तो दोनों को वहां पे थ्री सेल्ड ही है, फर्क क्या है? कुछ थ्री सेल्ड यहीं से होके जाता है less than forty percent plant में, और कुछ थ्री सेल्ड कहाँ जाके बनता है?
Yes.
वहां पे जाके बनता है।
Stigma पे.
आई बात समझ बेटा, जल्दी बताओ।
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
यही बात मैं समझा रहा था। देखो कुछ इसी स्टेज में चला जाएगा, इसको बोलते हैं टू सेल स्टेज, और कुछ उसी के अंदर एंथर के अंदर ही क्या कर लेगा, ये जो जनरेटिव सेल है ना, या डिवाइड होके आपका बना देता है क्या, दो, दो क्या मेल गैमीट, और ऊपर में वेजिटेटिव सेल कैसे एक्ट करता है।
Male gamete.
आई बात समझ?
Tube cell की तरह.
ये कौन सा कंडीशन हो गया आपका?
Yes. Three cell.
Three cell.
Three cell.
Three cell.
Three cell. ये दोनों क्या है आपके?
Male gamete.
Male gamete.
Male gamete.
Male gamete, और ये क्या है आपका?
Tube cell.
Tube cell.
Tube cell.
आई बात समझ? तो मोर देन सिक्सटी परसेंट में क्या, क्या बोला, मोर देन सिक्सटी परसेंट में pollen grain, pollen grain more than sixty percent में पॉलन ग्रेन एंथर को तोड़ के इस स्टेज में निकलता है।
Yes. Sixty
किसमें? टू सेल स्टेज में। और less Than three, less than कितना आपका बच गया, कितना?
Two cell.
लेस देन फोर्टी परसेंट, उसमें आपका पॉलन ग्रेन किस स्टेज में निकलता है? थ्री सेल स्टेज।
Three cell.
Three cell.
ये बात समझ में आई? जल्दी बताओ।
Yes, sir.
Yes, sir.
हाँ ठीक है, तो यह हो गई पूरी पॉलन ग्रेन की कहानी खत्म।
Yes, sir.
ठीक है, अब थोड़ा सा बात बता दूं और आपको इसमें, यह जो आपका एंथर होता है ना, इसमें चार एंथर वॉल होते हैं जिसको कवर किया रहता है, जो आपके नोट्स में भी है। चलो देखो, आप थोड़ा यहाँ से पढ़ लेते हैं, जो मैंने बताई वही बात यहाँ पे लिखी हुई है सारा। देखो इसके अंदर सारे माइक्रोस्पोर मदर सेल है, यह माइक्रोस्पोरेंजिया है। देखो मोस्टली बाइलोब डाइथिकस टेट्रास्पोरेंजिएट, जब मतलब क्या हो गया टेट्रा, मतलब चार क्या होते हैं इसमें, माइक्रोस्पोरेंजिया। अब देखो यही बता रहा था मैं,
Microsporangia.
Sporangia.
यही मैं बता रहा था कि एंथर के चार वॉल होते हैं। तो ये एंथर आप देख रहे हो ना, इसको ऊपर से कवर किया हुआ चार वॉल होता है। सबसे ऊपर वाले वॉल को क्या बोलते हैं जल्दी बताओ, यहाँ पे देखो यहीं पे बना दे रहा हूँ, ये जो है ना, ये सबसे ऊपर वाले को बोलते हैं एपिडर्मिस। क्या बोलते हैं अपन जल्दी बताओ?
Epidermis.
एपिडर्मिस,
Epidermis.
Epidermis.
एपिडर्मिस है ना, ये पूरे में होगा, ऐसे पूरे को ऐसे कवर किया होगा, बस एक कोने में दिखा रहा हूँ। <coughs> एक्सक्यूज मी, मैं आपको एक कोने में दिखा रहा हूँ, लेकिन ये वॉल पूरे में ऐसे होता है। क्लियर है? आई बात समझ?
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
तो सबसे पहला लेयर कौन होगा भाई? एपिडर्मिस है ना, या सिंगल लेयर होता है, एक ही लेयर होता है। अगला लेयर जो होता है आपका, उसको बोलते हैं एंडोथीशियम। क्या बोलते हैं जल्दी बताओ? एंडोथीशियम। ये भी क्या होता है देखो ना, यह पहला लेयर है, इसके बाद एक और लेयर होता है, इस लेयर को क्या बोलेंगे जल्दी बताओ?
Endothecium.
एंडोथीशियम।
Endothecium.
Endothecium.
ये भी सिंगल लेयर होता है। एंडोथीशियम के बाद होता है मिडल लेयर, क्या बोलते हैं उसको? मिडल लेयर।
Middle
बात समझ
Middle layer.
layer.
में आ रही है?
बोलो।
Yes. Yes, sir.
Middle layer कितने का होता है?
Yes, sir.
दो से तीन। और सबसे लास्ट में कौन होता है आपका? टेप्टम। तो कितना लेयर का होता है? Single layer.
One.
चलो, इसमें मैं जो डायग्राम बनाया था उसमें आपको बता दूं, ये देखो क्या दिख रहा है सबको?
One layer.
इसमें एंथर वॉल बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं भाई?
Yes, sir.
एंथर वॉल। तो चार होते हैं एंथर वॉल, कितने होते हैं? चार।
चार।
चार.
तो देखो आप, दिस वन इज सबसे बाहर में जो होता है इसको क्या बोलते हैं अपन, जल्दी बताओ?
Epidermis.
Epidermis.
एपिडर्मिस। क्या बोलते हैं?
Epi
एपिडर्मिस।
Epidermis.
Epidermis.
कितना लेयर होगा ये? सिंगल।
single.
Single layer.
One layer.
उसके नीचे जो होता है, एपिडर्मिस के नीचे जो होता है, ये मान लो यहाँ पे मैं ये दिखा रहा हूँ, ये पूरे में प्रेजेंट होता है, ये बात याद रखना।
Endothecium.
सेकेंड एक और लेयर होता है आपको, मैं इतना ही दिखा रहा हूँ, इसको क्या बोलते हैं अपन?
Endothecium.
Endosperm.
एंडोथीशियम।
Thecium.
ये भी कितना layer?
Single layer.
Single.
One layer.
Single.
उसके नीचे आपका <clears throat> एक और लेयर होता है, उसको बोलते हैं अपन क्या?
Single layer. Middle.
Middle layer.
Middle layer.
Middle.
Middle Layer आपका सिंगल
Middle layer.
Middle layer.
लेयर नहीं होता, दो से तीन लेयर होता है। कितना होता है? दो से
Two to three layer.
तीन।
दो से तीन।
Three layer.
यह कौन सा लेयर हो गया आपका?
Middle layer.
Middle layer.
मिडल लेयर है ना। मिडल लेयर कितने हो गए? दो से
तीन।
Three.
तीन। और सबसे अंदर में तो किसके कांटेक्ट में होता है?
Tapetum.
किसके कांटेक्ट में?
Pollen.
माइक्रोस्पोरेंजिया के।
Microsporogensis.
माइक्रोस्पोरेंजिया के जो कांटेक्ट में होता है सीधा सीधा, यह लेयर कौन सा आपका? टेप्टम।
Tapetum.
Tapetum.
कौन सा आपका? टेप्टम।
Tapetum.
Tapetum.
ये भी कितना लेयर होता है? Single layer.
Single.
Single layer
और ये टेप्टम ना, टेप्टम ना नरिशमेंट देता है किसको?
Layer.
ये माइक्रोस्पोर मदर सेल्स को।
Microsporangium.
किसको देता है नरिशमेंट है? जल्दी बताओ। माइक्रोस्पोर मदर सेल्स को।
Microspore mother.
Microspore mother cell.
Mother cell.
आई बात समझ, आई बात समझ, जल्दी बोलो।
Yes, sir.
हाँ, ये चारों को मिला के अपन एंथर बॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Anther ball.
Anther wall.
Anther layer.
क्लियर हो गया बेटा?
Yes, sir.
चलो तो देखो माइक्रोस्पोर मदर सेल है आपका, माइक्रोस्पोर मदर सेल है, सारे सेल को मिला देंगे तो क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? स्पोरोजिनस टिश्यू बोलेंगे ना।
This tissue.
माइक्रोस्पोर मदर सेल को शॉर्ट में अपन ये भी लिखते हैं। देखो एक को ऐसा करके दिखाया एमएमसी, एमएमसी में मियोसिस हुआ, मियोसिस को कितने बन गए जल्दी बताओ? माइक्रोस्पोर टेट्राड। इस टेट्राड को एक कॉमन वॉल बाहर से घेरा हुआ है, उस वॉल को क्या बोलते हैं?
Tetrad.
कैलोज वॉल।
Callose wall.
इस कैलोज वॉल पे एक एंजाइम लगता है, उस एंजाइम का नाम क्या है? देखो तो कैलेज। एंजाइम का नाम क्या है जल्दी बताओ? कैलेज। वॉल का नाम है, वॉल का नाम है कैलोज, और जो एंजाइम है कौन है देखो तो कैलेज।
Callase.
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 यह एंजाइम इस वॉल को तोड़ता है तो ये चार, तो चारों माइक्रोस्पोर क्या हो गए?
Callus.
अलग अलग हो गए। दिख रहा है? टेट्राड था पहले, टेट्राड से अब सब अलग अलग हो गया, ये माइक्रोस्पोर है, ठीक है।
Yes.
Enzyme callase will digest the callose wall. अब देखो इसी आपका माइक्रोस्पोर में क्या होगा, अब फर्दर जब डेवलपमेंट होता है तो क्या बन जाता है जल्दी बताओ? Pollen grain.
Mitosis pollen
Pollen grain.
और पॉलन ग्रेन को क्या बोलते हैं अपन?
grains होते हैं।
Male gametophyte.
Male gametophyte.
क्यों बोला मेल गैमेटोफाइट? क्योंकि इसी के अंदर क्या है? मेल गैमेट है, है कि नहीं जल्दी बताओ?
Yes, sir.
Yes.
हाँ।
हाँ। अब देखो क्या लिखा हुआ है। Callose wall is the outer wall of microsporangia तो in spores also it will be present. जो माइक्रोस्पोरेंजिया है ना आपका, इसका भी बाहरी वॉल किसका बना हुआ है? कैलोज का।
Calo
इसीलिए इस स्पोर में भी कौन सा वॉल है बाहरी? जल्दी बताओ। कैलोज।
callose.
ये बात समझ में आ रही है सबको? जल्दी बताओ। अब देखो,
Yes.
Yes.
आपका एक पॉलन ग्रेन है, इसमें दो मेल गैमीट है और एक क्या है आपका? ट्यूब सेल।
Tube
Tube cell.
और nucleus of tube cell is called क्या बोलते हैं? ट्यूब न्यूक्लियस। क्लियर है? अब देखो, यह आपका स्टिग्मा है, स्टाइल, और नीचे क्या आपका?
Yes.
ओवरी। बताया था ना? और ओवरी की सारी बातें कल मैंने बता दी थी।
Yes.
सबसे बाहरी वाला
Yes.
Yes, sir.
ओवरी है, ओवरी के अंदर क्या है? ओव्यूल है,
Ovule.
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 और ओव्यूल के अंदर कौन है? एम्ब्रियो सैक है।
Embryo sac.
Ovaries.
Egg.
O
Embryo sac.
embryo sac, Embryo sac है।
embryo cell.
एम्ब्रियो सैक में क्या होता है आपको पहले से पता है, seven celled eight
Seven celled and eight nucleus.
Seven cell and
Nucleated.
Eight nucleate.
eight nucleated condition.
तो देखो, ये देखो, एम्ब्रियो सैक में नीचे वाला दोनों क्या है? सिनर्जिड्स। क्या है?
Synergid cells.
सिनर्जिड्स।
Synergid.
सिनर्जिड्स और सेंटर में कौन है दोनों के? सिनर्जिड के कौन है? एग सेल,
Egg.
X cell.
Egg cell.
है ना। अब याद रखो, एग सेल प्लस सिनर्जिड सब एन एन होगा क्योंकि मियोसिस के बाद बना है सब। पूरा एम्ब्रियो से कैसा होता है? एन, हैप्लॉइड।
N.
N.
मियोसिस के बाद बना है ना ये सब। तो देखो, एग सेल प्लस सिनर्जिड दोनों को मिला दो, तीनों को मिला के अपन बोलते हैं एग एपरेटस। बहुत बार पूछा हुआ है कि एग एपरेटस में कौन कौन आएगा?
Egg apparatus.
दो synergid plus one plus one
Egg cell.
X cell.
egg cell, ठीक है। <clears throat> तीनों को मिला के बोलते हैं एग एपरेटस। <clears throat> उसके बाद बीच वाले को क्या बोलते हैं अपन, जल्दी बताओ।
Polar nuclei.
Polar nucleus.
Polar nuclei.
पोलर न्यूक्लियाई, है ना। पोलर न्यूक्लियाई ऑफ किस सेल का? सेंट्रल सेल। बीच वाले सेल को क्या बोलते हैं?
N.
सेंट्रल सेल। और ऊपर वाले तीन सेल को क्या बोलते हैं? एंटीपोडल। देखो एंटीपोडल भी
Antipodal cell.
Antipodal cells.
एन है, पोलर न्यूक्लियाई भी एन है, एग सेल भी एन है, सिनर्जिड्स भी क्या है? एन है। अब देखो ओवरी क्या होगा? टू एन, और ओव्यूल भी क्या है? टू एन, याद रखने का।
Two N.
One.
Two
ओव्यूल सब तो टू एन है ना। एम्ब्रियो सैक कब बनता है? जब पॉलन ग्रेन आपका जब गैमीट उसका फ्यूज करता है तब, तो ओव्यूल आपका टू एन है, ओवरी आपका टू एन है, लेकिन एम्ब्रियो सैक क्योंकि मियोसिस के बाद बना है तो कैसा होगा जल्दी बताओ?
Meiosis.
एन। तो अगर एम्ब्रियो सैक एन है तो उसके अंदर के सारे सेल्स भी एन होंगे कि नहीं होंगे, जल्दी बताओ।
N.
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
हाँ, अब देखो डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो सैक बता ही दिया आपको, यही एक ओवरी है, है ना। अब ओवरी के अंदर आप जानते हो ओवरी है, ओवरी के अंदर क्या होता है जल्दी बताओ? ओव्यूल्स होता है कि नहीं?
Ovule.
Ovule.
Yes, sir.
और ओव्यूल्स को सेल्स को क्या बोलते हैं? ऐसे ऐसे बहुत सारे सेल्स होते हैं तो उसको न्यूसेलस, न्यूसेलस तो वही लिख रहा है देखो, one of the cells of the nucellus, जो टू एन होता है, न्यूसेलस कैसा होता है आपका?
Nucellus.
Two N.
Two N.
Towards micropylar end, किधर का आपको बताया था ना, माइक्रोपाइलर और चैलेजल एंड होता है हमेशा ओवरी और ओव्यूल में, बताया था कि नहीं? तो एक न्यूसेलस आपका किधर का?
Yes, sir.
माइक्रोपाइलर एंड का कोई एक न्यूक्लियस आपका डिफ्रेंशिएट कर जाता है और वहीं कैसे एक्ट करने लगता है जल्दी बताओ? Megaspore mother cell.
Mother cell.
Megaspore mother cell में मियोसिस हुआ, बन गया चार आपको क्या? मेगास्पोर टेट्राड।
Tetrad.
इसमें से तीन जो माइक्रोपाइलर एंड का है क्या हो जाएगा?
Degenerate.
Degenerate.
डीजनरेट, और एक क्या बचेगा? फंक्शनल।
Functional.
अब हमारे पास क्या मिला रिजल्ट? एक फंक्शनल मेगास्पोर, यही मिला ना।
Yes sir.
एक फंक्शनल क्या मिला? मेगा स्पोर अब इसी मेगा स्पोर में तीन माइटोसिस होगा।
Megaspore
कितना माइटोसिस? तीन। तब बन जाएगा आपका क्या?
three
एम्ब्रियो सैक।
cell
आई बात समझ, जल्दी बोलो।
Yes sir.
वही आगे लिखा हुआ है, देखो। One functional megaspore towards chalazal end. किधर वाला फंक्शनल है? चैलेजल एंड वाला। इसमें देखो माइटोसिस हुआ थ्री टाइम्स इन न्यूक्लियस।
chalaza
बताया था ना, पहले माइटोसिस किसमें होगा? इसमें होता है बस न्यूक्लियस में। आपको कल ही बताया था मैंने। यहाँ पे कैरियोगैमी पहले होगा, साइटोकाइनेसिस बाद में होगा। तो कैरियो तीन देखो, मान लो एक ही फंक्शनल मेगा स्पोर है, तो चलो इधर समझाता हूँ, बहुत आसान है भाई। ये बात मैंने तुम लोगों को पढ़ाया था ना भाई कि बहुत जगह ऐसा हो सकता है कि कैरियोगैमी पहले हो रहा है और आपका क्या बाद में हो रहा है, जल्दी बताओ।
cytokinin
साइटोगैमी, ये बात बताई थी ना, ठीक है। ये देखो
यस सर बताया।
इसमें क्या होता है, ये मान लो आपका है फंक्शनल मेगास्पोर, क्या है? फंक्शनल
mega
एन होगा क्योंकि इसके बाद बना है फर्टिलाइजेशन के, मतलब ये मियोसिस के बाद। अब देखो इसमें थ्री माइटोटिक डिवीजन होगा। चलो फर्स्ट माइटोटिक, और याद रखने का हमेशा पहले क्या होगा? कैरियोगैमी। इसमें क्या होगा? मतलब
Karyogamy.
karyogamy
रिपीटेड कैरियोगैमी, मतलब माइटोसिस हो रहा है किसका? कैरियो न्यूक्लियस का हो रहा है। तो फर्स्ट माइटोसिस हुआ, कितने न्यूक्लियस हो जाएंगे एक सेल में? अब जल्दी बताओ। दो।
दो।
सेकेंड माइटोसिस हुआ, कितने न्यूक्लियस हो जाएंगे इसके सेल में? जल्दी बताओ।
Four.
चार। थर्ड माइटोसिस हुआ, कितने न्यूक्लियस हो जाएंगे भाई? अब
Eight.
आठ हो गया कि नहीं? जल्दी बताओ।
Yes sir.
अरे एक न्यूक्लियस जब एक बार माइटोसिस किया तो दो बनाएगा, दो से चार होगा, चार से आठ होगा ना, जल्दी बताओ होगा कि नहीं?
Yes
Yes.
yes
sir.
तो अभी आपको एक सेल में कितने न्यूक्लियस मिल गए?
Yes sir.
एट। अब वो सारा न्यूक्लियस क्या होता है, इसके बाद क्या होता है अगला स्टेप?
Eight.
रीअरेंजमेंट ऑफ न्यूक्लियस। क्या होता है जल्दी बताओ?
rearrangement of nucleus
रीअरेंजमेंट
Rearrangement of
ऑफ न्यूक्लियस, सारे न्यूक्लियस का रीअरेंजमेंट होगा आप, मतलब सब अपने अपना पोजीशन पकड़ेगा। तो कैसे रीअरेंजमेंट हुआ? ऐसा। तीन कहाँ चला गया न्यूक्लियस, जल्दी बताओ? ऊपर।
ऊपर।
तीन कहाँ आ गया? नीचे। और दो कहाँ चला गया? बीच में।
Centre.
देखो अरेंजमेंट हो गया ना न्यूक्लियस का, जल्दी बताओ।
Yes sir.
अब अरेंजमेंट होने के बाद अगला क्या हो जाएगा? अब कैरियो का मतलब साइटोकाइनेसिस। अब क्या हो जाएगा जल्दी बताओ?
Cyto
Cytokinin
साइटोकाइनेसिस मतलब किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? सेल वॉल का। आई बात समझ?
cell.
तो देखो साइटोकाइनेसिस के बाद कैसा होगा? ऐसा हो जाएगा ये। ऊपर में कितने थे? तीन न्यूक्लियस है ना,
yes.
तीनों का राउंड क्या बन गया? सेल वॉल। नीचे में तीन थे ना, जल्दी बताओ।
Yes sir.
Yes sir.
सबके अराउंड अब क्या बन गया? सबके अराउंड क्या बन गया अब? Cell wall.
Cell wall
Cell wall.
और बीच वाला के अराउंड तो ये कॉमन सेल वॉल है जो किसका होता है? सेंट्रल सेल का। किसका होता है?
central
देखो तो अब हो गया कि नहीं?
Central.
सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएटेड, जल्दी बताओ, बोलो।
Yes.
Yes, sir.
Yes
Yes, sir.
तो ऐसे आपका बनता है seven celled eight nucleated embryo sac. कैसे बना? पहले तीन बार माइटोसिस या न्यूक्लियस का तो आठ न्यूक्लियस बन गया। अब ये आठों न्यूक्लियस अपने आप को अरेंज करता है, तीन ऊपर चला गया, तीन नीचे चला गया और दो कहाँ चला गया? सेंटर में। उसके बाद
Center.
Center.
Cytokinesis हो गया, मतलब हर न्यूक्लियस के अराउंड क्या बन गया आपका? जल्दी बताओ, सेल वॉल,
Cell wall.
Cell
ठीक है।
Cell wall.
लेकिन सेंटर वाला जो पोलर न्यूक्लियाई है इसके अराउंड एक कॉमन वॉल होता है किसका? सेंट्रल, सेंट्रल सेल का। तो इसीलिए सेवन सेल्ड हो गया और कितने न्यूक्लिएटेड हो गए जल्दी बताओ?
Central wall. Yes.
Eight
eight
Eight.
nuclei.
Nucleated.
Eight.
आई बात समझ? आई बात समझ?
Yes.
या क्या हो गया आपका?
Yes, sir.
Yes,
Seven
Yes, sir.
sir.
Celled eight nucleated embryo sac.
Eight
तो बात समझ में आई एम्ब्रियो सैक कैसे बन गया? बोलो।
Yes, sir.
यही बात यहाँ लिखा हुआ है। नाउ दीज न्यूक्लियाई, पहले आठ न्यूक्लियस बन गया आपका, उसके बाद देखो now these nuclei gets arranged. After arrangement cell wall develops in chalazal end nuclei and micropylar end nuclei, है ना। थ्री गोज एट द, जो न्यूक्लियस है कहाँ गया? तीन आपका चैलेजल एंड पे चला गया ऊपर, मतलब दो पोलर न्यूक्लियाई कहाँ आ गया? सेंटर में, और तीन कहाँ आ गया जल्दी बताओ?
Center.
माइक्रोपाइलर एंड पे।
micropylar.
माइक्रोपाइलर एंड पे दो क्या है आपका? सिनर्जिड, और एक कौन है आपका? एग सेल।
Egg cell.
Eggs.
पूछता है क्वेश्चन एक सेल चैलेजल एंड पे होता है कि माइक्रोपाइलर एंड पे, तो क्या बोलोगे? माइक्रोपाइलर एंड।
Micropylar.
बात समझ में आ रही है नहीं समझ में आ रही है? ऊपर से जा रही है सबको ये बताओ, आ रही है ना समझ? देखो यहाँ पे
Yes.
Yes.
Yes, sir.
इतना सिंपल तो है यार। तीन ऊपर में चैलेजल, सी आपका चैलेजल एंड है, एंटीपोडल सेल्स, दो सेंटर में आ गया आपका, है ना, और ये central cell, large central cell होता है बीच वाला, इसमें दो न्यूक्लियस आ गए, और तीन नीचे आ गया, सेंटर में कौन होगा? एक, और बगल बगल में दोनों कौन होगा आपका?
Synergid.
हो गया। यह एम्ब्रियो सैक, जिसको क्या बोलते हैं अपन? फीमेल गैमेटोफाइट, क्योंकि इसी के अंदर है कि नहीं फीमेल का एक, जल्दी बताओ।
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
और मच्योर एम्ब्रियो सैक इज कितना? Seven celled eight nucleate.
Eight nucleated.
Nucleated.
Clear है?
Yes, sir.
अब देखो an embryo sac is seven celled. कौन कौन सा सेल है भाई? तीन एंटीपोडल सेल है, एक लार्ज सेंट्रल सेल है जिसमें कितने न्यूक्लियस है? दो पोलर न्यूक्लियस है, और आपका एक तीसरा कौन है?
Two. Two.
एक एपरेटस, एक एपरेटस में कौन आ गया? दो synergid plus one, one egg cell, है ना।
Synergid plus egg.
Cell.
अब ये सारी बातें मैंने बता दिया, इसलिए फिर से नहीं बताऊंगा। यूनिसेक्सुअल बाइसेक्सुअल बना दिया, बता दिया था ना। यूनिसेक्सुअल बाइसेक्सुअल किसके लिए यूज करेंगे?
Ah.
Term used for, term used for
Flower के लिए.
Flower.
flower, है ना।
Flower.
यूनिसेक्सुअल फ्लावर मतलब क्या होता है? Flowers having only one sex organ, that is either male और फीमेल सेक्स ऑर्गन, बता दिया था ना। और बाइसेक्सुअल
Yes.
Yes, sir.
फ्लावर मतलब single flower having both sex organs, that is, ये बता दिया था पहले भी, ठीक है।
Both sex.
Yes, sir.
Cell section. Yes, sir.
Yes, sir.
मोनोशियस डायोसियस टर्म किसके लिए यूज करते हैं अपन? प्लांट के लिए।
Plant.
Plants.
मोनोशियस मतलब single plant having both male and female sex organ, और मोनोशियस प्लांट में है कैसा फ्लावर? यूनिसेक्सुअल फ्लावर और बाइसेक्सुअल, बताया था मैंने,
Bisect.
Bisexual, sir.
याद है ना, ठीक है।
Yes, sir.
Yes, sir.
उसके बाद तुमने देखा था dioecious plant, separate plant having male and female sex organ separately, that is a single plant will have either male और फीमेल सेक्स ऑर्गन। याद है सबको? डायोशियस प्लांट
Yes.
Yes.
हमेशा कैसा होगा आपका? यूनिसेक्सुअल।
Unisexual.
याद है ना भाई?
Yes sir.
Yes, sir.
हाँ। अब चलो यहाँ से अपन मोनोशियस प्लांट, यहाँ से अपन कल कंटिन्यू करेंगे। तो अपन देखा कि आपने कि पॉलन ग्रेन कैसे बनता है और आपका एम्ब्रियो सैक कैसे बनता है, जाके देखोगे पूरा बहुत आसान है ये सब। सबको तो याद हो जाना चाहिए, दो लेक्चर तीन लेक्चर से तो यही बातें हो रही हो रही है कि नहीं? चलिए बताओ।
Yes, sir.
Yes sir.
Yes sir.
चलो ठीक है बेटा, रिवीजन जरूर करना घर पे। चलो ठीक है, बाय बाय।
Thank you sir.
Bye, sir. Thank you.
Bye sir.
Bye sir.